नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बैंगन की फसल में फ्लावरिंग कैसे बढ़ाएँ और उत्पादन अधिक से अधिक किस प्रकार से लें और जो फल है हमारा उसकी क्वालिटी, चमक, वजन किस प्रकार से बढ़ाएँ, तो उसके लिए क्या फर्टिलाइज़र देना चाहिए, क्या वाटर सोल्यूबल देना चाहिए हमारी फसल में, उसकी हम चर्चा करेंगे। और स्प्रे में क्या देना चाहिए जिससे जो फ्लावरिंग है, उत्पादन है, वो खूब गति से बढ़े और अधिक लाभ मिले। तो आप वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, जो काम्पो एक्सपर्ट कंपनी का जो नोवाटेक सोलूप चौदह अड़तालीस आता है, वो आप एक एकड़ एरिया में पाँच के जी फर्टिगेशन कर दें। ड्रिप की सहायता से पाँच के जी जो चौदह अड़तालीस है उसको आप चला दें। ये फ्लावरिंग बढ़ाने का काम कर देगा, पौधे में फुटाव का काम करेगा और जो फल है उसकी चमक और वजन के लिए जो काम्पो एक्सपर्ट कंपनी का हकापोस कैल्सिडिक के आता है उसको आप पाँच के जी चला दे। चौदह अड़तालीस चलाने के दो दिन बाद चलाना है। तो आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे, इसको आप पाँच के जी चला दें हकापोस कैल्सिडिक के को, तो ये आपके जो फल का वजन है, क्वालिटी है, इसको बहुत बढ़िया तरीके से सुधार देगा। और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जब आप चार आठ दिन में जब देखोगे तो धुआंधार उत्पादन आपको मिलेगा। बहुत हाईटेक टेक्नोलॉजी के साथ बने हैं तो आपको तुरंत रिजल्ट देते हैं ये वाटर सोलूबल। अब स्प्रे की बात कर लेते हैं तो स्प्रे में आप काम्पो एक्सपर्ट कंपनी का बास्पोलियर के प्रीमियम 400 सौ ले लेना है 200 लीटर पानी पर, और साथ में काम्पो एक्सपर्ट कंपनी का ही काम्बी स्टीप आपको 400 सौ ले लेना है। दोनों को 200 लीटर पानी पर घोलकर स्प्रे कर देना है। तो ये भी जो फ्लावरिंग है, क्वालिटी है, फल की वजन है, सब कुछ बढ़ाएँगे और अधिक से अधिक आपको उत्पादन तुरंत देखने को मिलेगा बढ़ता हुआ। अब दोस्तों, अगर आपको आपके पास काम्पो एक्सपर्ट कंपनी का अगर मटेरियल नहीं है तो आप उसके स्थान पर किसी भी अच्छी कंपनी का जीरो बावन चौंतीस पाँच के जी ले लीजिए और उसको आप ड्रिप की सहायता से छोड़ दीजिए एक एकड़ एरिया में। और कैल्शियम नाइट्रेट पाँच के जी लेना है और आपको छोड़ देना है एक एकड़ एरिया में दो दिन के अंतराल पर। अब आपके पास तेरह जीरो पिस्तालीस आपको ले लेना है दो दिन बाद और वो आपको ड्रिप की सहायता से छोड़ देना है। अगर काम्पो एक्सपर्ट कंपनी का अगर नहीं हो तो आप इसका इस्तेमाल करें। और फिर है तो जो तेरह जीरो पिस्तालीस है उसको आप सात सौ ग्राम ले दो सौ लीटर पानी पर घोलकर आप स्प्रे कर दें। और जो कैल्शियम नाइट्रेट है वो भी वाटर सोल्यूबल आता है तो उसको भी आप दो दिन बाद 500 ग्राम ले और डेढ़ सौ लीटर पानी पर घोलकर आप इस्तेमाल करें। तो इसका अगर आप इस्तेमाल करोगे तो निश्चित रूप से फ्लावरिंग, उत्पादन, क्वालिटी बढ़ेगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। इसी प्रकार से हम खेती बाड़ी संबंधित वीडियो आपके सामने लेकर आते रहते हैं। अगर बैंगन में तने छेदक इल्ली से समस्या हो लेकर आते रहते हैं। और अगर आपको बैंगन की फसल में अगर इल्ली की समस्या हो रही है, क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए, तो उसके लिए आप हमारे अन्य जो वीडियो हैं उसको आप देख सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।